साथियों, अब भारत ने यह तय किया है कि आने वाले पांच वर्षों में हम अपनी Economy के साइज को दो गुना करने का प्रयास करेंगे। फाइव ट्रिलियन डॉलर आज एक टारगेट उसको हमारे सामने हमने रखा है। हमारे लिए फाइव ट्रिलियन डॉलर Economy ये महज आंकड़ा नहीं है, बल्कि सामान्य भारतीय को सशक्त करने का माध्यम है। अर्थव्यवस्था दोगुनी होगी तो हर भारतीय परिवार की आय भी बढ़ेगी। सामान्य से सामान्य भारतीय की परचेजिंग पावर भी बढ़ेगी। भाइयों और बहनों, फाइव ट्रिलियन डॉलर के इस पड़ाव तक पहुंचने के लिए हमारे पास पोटेंशियल भी है और प्लान भी है और पसीना बहाने की पूरी तैयारी भी है। इस लक्ष्य को हासिल करने के लिए हमने अभी काम शुरू नहीं किया है, लेकिन बीते पांच वर्षों में एक मजबूत नींव बना चुके हैं। हर ग्लोबल रैंकिंग में आज भारत व्यापक सुधार कर रहा है। वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की रैंकिंग, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स, अंकटाड द्वारा लिस्ट किए गए टेन एफ डी आई डेस्टिनेशन में भी भारत ने सुधार किया है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भी हमारा लक्ष्य टॉप फिफ्टी देशों में आने का है। इसी का परिणाम है कि आज रिकॉर्ड स्तर पर भारत में F D I, foreign direct investment आ रहा है।
मुझे विश्वास है कि बहरीन के हमारे दोस्त भी भारत में निवेश के इस अभूतपूर्व माहौल का लाभ उठाने के लिए और अधिक उत्सुक होंगे।